हेलो स्टूडेंट्स, आज के क्लास के अंदर हम लोग IUPAC Nomenclature को स्टार्ट करने वाले हैं। बेसिक्स मैंने आपको पहले पढ़ा दी हैं ताकि स्ट्रक्चर्स को यहाँ इमेजिन करते वक्त नंबर ऑफ कार्बन्स को गिनने में, पाई बॉन्ड्स को गिनने में आपको प्रॉब्लम ना हो, तो वो पूरा अंडरस्टैंडिंग वाला पार्ट हमारा हो चुका है। नेमिंग के अंदर मेनली IUPAC Nomenclature हमें फॉलो करना पड़ता है, पर साथ में कुछ और टाइप के नेम्स भी होते हैं जो कि साथ साथ में मैं आपको बताता चलूंगा। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के लिए जो हमारे एग्जाम्स के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट IUPAC नेमिंग होती है, हम उससे स्टार्ट करते हैं। या फिर हम लोग देखते हैं कि नोमेनक्लेचर क्या क्या होते हैं, नोमेनक्लेचर के टाइप क्या होते हैं। नोमेनक्लेचर का मतलब होता है नेमिंग सिस्टम्स, जो कि यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के लिए। बहुत ही सिंपल ये टॉपिक होता है और आपके एग्जाम के अंदर ये हर साल एक टाइप का क्वेश्चन इस पर जरूर आता ही आता है। नोमेनक्लेचर ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हम लोग देखने वाले हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में मैंने आपको पूरा आइडिया दे दिया है कैसे कैसे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हो सकते हैं। नोमेनक्लेचर के अंदर यूजुअली हम लोग जो फॉलो करते हैं वो है IUPAC Nomenclature. IUPAC का फुल फॉर्म जैसे कि आपको पता ही है, international union of pure and applied chemistry. तो IUPAC ने क्या किया हुआ है, कुछ सेट ऑफ रूल्स बनाए हुए हैं। इस तरीके के सेट ऑफ रूल्स हैं वो, जिनको हम लोग सिर्फ रूल्स को अगर याद करके उनको सही से अप्लाई कर दें तो पर्टिकुलर किसी भी कंपाउंड का यूनिक IUPAC name आ जाएगा। तो यहाँ पर कुछ सेट ऑफ रूल्स हमको डिजाइन करके दे रखे हैं। A set of rules, a set of rules design कर दिए गए हैं। डिजाइन इस तरीके से किए हैं, designed in such a manner, designed in such a manner so that so that every organic compound should get its unique IUPAC name, so that every every compound should get its own specific name, own specific name. एक किसी भी पर्टिकुलर कंपाउंड को दूसरे कंपाउंड से डिस्टिंग्विश करने के लिए ऐसा थॉट जनरेट किया गया है कि स्पेसिफिक नेम होना चाहिए ताकि कंपाउंड की प्रॉपर्टीज को सही से हम लोग फिर समझा सकें। तो compounds have different properties, they have different names, तो इस वजह से हमने इनको डिफरेंट कर रखा है। एक एग्जांपल लेकर देखते हैं, बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल मैं आपके सामने ले रहा हूं। लाइक इसको हम लोग बोलते हैं C H three O H methanol. तो यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर कंपाउंड हमको दे रखा है मिथेनॉल, जिसको हम लोग बोल रहे हैं मिथेनॉल, इसका IUPAC name होता है। तो हम उसमें सिस्टमेटिक कुछ चीज़ों को अप्लाई करते हैं, लाइक METH, फिर उसके बाद हम लोग एन और फिर उसके बाद हम लोग ऑल। दैट मीन्स हम लोग ये बताते हैं कि इसमें कितने कार्बन हैं और फिर ये एल्केन डेरिवेटिव है क्योंकि ये सैचुरेटेड है और फिर यहाँ पे अल्कोहल फंक्शनल ग्रुप है, इसलिए ये अल्कोहल का ऑल सफिक्स हमने लगाया है। तो अगर हम लोग इस तरीके से सिस्टमैटिक नेम लिखते हैं तो इसका नाम मिथेनॉल हो जाएगा। ये जो मिथेनॉल है ये हमने बेटा क्या लिखा है, हमने ये इसका IUPAC name लिखा है। बट आपने मिथेनॉल के और भी नाम सुने होंगे। मिथेनॉल का एक नाम आपने मिथाइल अल्कोहल भी सुना होगा, मिथाइल अल्कोहल भी आपने मिथेनॉल का नाम सुना होगा, जो कि इसका क्या हो जाता है, कॉमन नेम हो जाता है। कॉमन नेम या फिर ट्रिवियल नेम हम इसको बोल सकते हैं, इसको ट्रिवियल नेम भी हम लोग बोल सकते हैं। ट्रिवियल नेम्स का मतलब होता है कॉमनली इसको किस तरीके से बोला जाता है। तो सी एच थ्री ग्रुप को मिथाइल बोल देते हैं और ओ एच ग्रुप को अल्कोहल बोल देते हैं। यहाँ पे इस तरीके से कॉमन नेमिंग हुआ या IUPAC नेमिंग हुआ, जो कि सिस्टमेटिक फॉर्म में अगर अरेंज किया गया है तो वो IUPAC name हो जाता है। और आपने एक और नाम इसका सुना होगा, आई होप सभी ने सुना होगा, वुड स्पिरिट भी इसको बोलते हैं। वुड स्पिरिट भी इस कंपाउंड का बहुत ही पुराना नेम है, जो कि इसकी ओरिजिन के बेसिस के ऊपर लिखा हुआ है, on the basis of its origin, on the basis of its origin. जहां से इसको डिराइव किया गया, बहुत टाइम पहले क्या होता था, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ वुड से इसको प्रिपेयर किया जा सकता था। आजकल नए मेथड्स आ चुके हैं, but on the basis of its origin wood spirit इसको सबसे पहले बोला गया। सिस्टम्स आगे बढ़े तो इनको इस तरीके के नाम भी दिए गए। IUPAC रूल्स में क्या होता है, हमको डिजाइन करके दे रखे हैं कैसे नाम लिखना है, क्या-क्या चीज को कैसे कैसे जोड़ना है, जिसको मैं अभी इलेबोरेट करने वाला हूं। एक और एग्जांपल आप इसी तरीके का देख सकते हैं, लाइक HCOOH, ये जो पर्टिकुलर कंपाउंड है इसको हम लोग मिथेनोइक एसिड बोलते हैं। अब यहां पर मिथेनोइक एसिड क्यों बोला इसको? अभी मैंने आपको कहा था कि METH यहां पर हमने एक कार्बन के लिए यूज किया, तो ऐसे ही एक कार्बन के लिए हमने यहां पर भी METH use किया होगा। तो METH plus N plus इसका सफिक्स एक स्पेसिफिक सफिक्स होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओइक एसिड बोलते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में ये एक सिस्टमेटिक नेम है जो कि बिल्कुल सेट ऑफ रूल्स के बिहाफ पर लिखा गया है, जबकि इसका एक नेम फॉर्मिक एसिड भी होता है और फॉर्मिक एसिड भी इसका एक कॉमन नेम है, या फिर इसको भी हम लोग on the basis of origin मान सकते हैं। तो ये यहां पर डिराइव्ड हुआ है, या हम लोग बोल सकते हैं derived by Formica red ant.
फॉर्मिका रेड अंट, ठीक है, वहां से ये ऑब्टेन हुआ जाता था, तो ये फॉर्मिक एसिड इस वजह से इसका नाम पड़ा हुआ है। अब आजकल फॉर्म जो होता है वो सी वन के लिए यूज करते हैं, जब एक कार्बन प्रेजेंट होता है तो हम लोग फॉर्म यूज करते हैं फॉर those functional group जिनमें कार्बन प्रेजेंट होता है। ओके, जिसके बारे में मैं आगे आपको समझाऊंगा। That means naming के सिस्टम्स बहुत ज्यादा होते हैं। नोमेनक्लेचर की अगर हम लोग बात करें तो कॉमन नेमिंग भी होगी, साथ में कई बार हम लोग डिराइव्ड नेम्स की भी बात करेंगे और कई बार हम लोग IUPAC name की भी बात करेंगे। क्वेश्चंस हर जगह से आ सकता है, पर हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है IUPAC नेमिंग, इससे क्वेश्चन पक्का ही आता है। ओके, तो यहां पर किस तरीके का वो सेट ऑफ रूल्स इन्होंने बना रखे हैं वो तो हम लोग पढ़ेंगे, पर सबसे पहले देखते हैं जो फॉर्मेट ऑफ IUPAC name है वो क्या है। फॉर्मेट ऑफ IUPAC name क्या होता है, और फिर उसके बाद मैं आपको सेट ऑफ रूल्स बताना चालू करूंगा जो कि आज की क्लास का मेन पार्ट होगा। पर सबसे पहले इंट्रोडक्शन ले लेते हैं, फॉर्मेट ऑफ IUPAC name क्या होगा। तो किसी भी नेम को हम लोग सबसे पहले प्रीफिक्स से डिनोट करते हैं, तो इसका शॉर्ट वर्जन मैं आपको लिखा देता हूं, पहले प्रीफिक्स, फिर उसके बाद में यहां पे हम लोग लिखते हैं बेटा रूट वर्ड, और फिर उसके बाद में हम लोग लिखते हैं यहां पर सफिक्स। जब प्रीफिक्स की बात आती है तो प्रीफिक्स क्या डिनोट करेगा और रूट वर्ड क्या डिनोट करेगा और सफिक्स क्या डिनोट करेगा, यही सेट ऑफ रूल्स के अंदर हम लोगों को समझना होता है। प्रीफिक्स होते हैं दो टाइप के, तो यहां पे हम लोग देखते हैं कि two degree prefix and one degree prefix, दो पार्ट में हम प्रीफिक्सेस को डिवाइड करते हैं। इनका डिफरेंट डिफरेंट हम रोल देखेंगे। यहाँ पे यहाँ पे वर्ड रूट जो होता है वो number of carbons in parent chain, एक पेरेंट चेन सिलेक्शन यहां पर होता है, जिसके बेसिस पे हम लोग बोलते हैं कि कितने कार्बन्स पेरेंट चेन के अंदर थे। लाइक यहाँ एक थे तो हमने METH use किया, यहाँ पर एक था तो हमने METH को यूज किया। तो number of carbon in the parent chain are denoted by the root word और वर्ड रूट इसको हम लोग बोल सकते हैं। एंड सफिक्स भी बेटा दो टाइप के होते हैं, एक होता है वन डिग्री सफिक्स और एक होता है टू डिग्री सफिक्स। जो वन डिग्री सफिक्स होते हैं वो यहाँ पे हमको बताते हैं कि पेरेंट चेन सैचुरेटेड या अनसैचुरेटेड तो नहीं है। लाइक यहाँ पर हमने एल्केन का एन यूज किया है, METH is the word root, उसके बाद हमने यहाँ पर सफिक्स में वन डिग्री सफिक्स यूज किया है एन, that means ये सैचुरेटेड है और ये भी यहाँ पर सैचुरेटेड कार्बन चेन है। और फिर यहाँ पर हमने टू डिग्री सफिक्स को यूज किया जो कि ओइक एसिड है, two degree suffix, one degree suffix and root word. किसी भी पर्टिकुलर कंपाउंड में root word and one degree suffix जरूर आता है। लाइक अगर हम लोग सी एच फोर की बात करें तो M E T H and A N E, स्मॉलेस्ट हाइड्रोकार्बन है और इसमें वर्ड रूट और यहाँ पर वन डिग्री सफिक्स जरूर आ रहा है। अगर फंक्शनल ग्रुप्स आ जाते हैं तो टू डिग्री सफिक्स भी आ जाएगा, और अगर यहाँ पर हमारे पास में कोई दूसरे फंक्शनल ग्रुप जो कि साइड चेन्स हैं या फिर सब्स्टिट्यूएंट्स हैं तो उनको हम लोग टू डिग्री प्रीफिक्सेस के अंदर लिखते हैं। लाइक अगर यहाँ पर हमारे पास में होता C H three B R तो हम इसको लिखते ब्रोमोमिथेन, हम इसको लिखते ब्रोमोमिथेन। और ब्रोमोमिथेन का मतलब क्या निकल रहा है कि इस सब, इस फंक्शनल ग्रुप को हमने टू डिग्री प्रीफिक्स की जगह पे लिखा हुआ है। इसको हमने क्या माना है, एक टू डिग्री प्रीफिक्स की तरीके से माना है। That means it is a substituent. ये सब्स्टिट्यूएंट का पार्ट हो जाएगा, फिर उसके बाद M E T H word root हो जाएगा और एल्केन वाला जो पार्ट है वो पेरेंट चेन का सैचुरेशन होना दिखा रहा होगा। वहीं पे जब हमने मिथेनॉल लिखा था तो हमने इसको हाइड्रोक्सी करके नहीं लिखा, क्योंकि ये यहाँ पर सफिक्स क्रिएट करता है, इसका टू डिग्री सफिक्स अल्कोहल होता है, ऑल होता है, तो हम यहाँ पर इसको M E T H and फिर मिथेनॉल लिखते हैं, M E T H A N N O L, इस तरीके से हम लोग इसको लिखते हैं। तो ये यहाँ पर एक सफिक्स का पार्ट है। तो कई फंक्शनल ग्रुप्स ऐसे होते हैं जो कि टू डिग्री सफिक्स बनाते हैं और कई फंक्शनल ग्रुप्स ऐसे होते हैं जो कि टू डिग्री प्रीफिक्स बनाते हैं। इस पूरी सिचुएशन को हम लोग इलेबोरेट करेंगे कुछ टाइम बाद, लेट्स से नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग इसको इलेबोरेट करेंगे। आज मैं आपको मेनली रूल्स बताने वाला हूं कि पेरेंट चेन का सिलेक्शन किस तरीके से होता है, क्योंकि जब तक ये हमको करना नहीं आएगा तब तक ना हम ये पहचान पाएंगे और ना हम लोग ये पहचान पाएंगे, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कंपाउंड में रूट वर्ड को सबसे सही से निकालना। तो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी इसमें इसकी होती है। वन डिग्री सफिक्स जो होता है, अगर कंपाउंड साइक्लिक होता है तो हम लोग यूज करते हैं। लाइक अगर हमारे पास में कंपाउंड इस तरीके से होता, लेट से यहाँ पे हमारे पास में अल्कोहल यहाँ पे लगा हुआ होता, तो इस पर्टिकुलर सिचुएशन में ये जो पर्टिकुलर छह कार्बन है इसकी पेरेंट चेन हम लोग यहाँ पर मानते हैं। पेरेंट चेन की नंबरिंग भी करनी पड़ती है, अगर एक से ज़्यादा कार्बन्स होते हैं या जहाँ पर भी रिक्वायरमेंट होती है वहाँ हमें नंबरिंग भी करनी पड़ती है। अब क्योंकि यहाँ पर छह कार्बन जो हैं वो साइक्लिक फॉर्म में आ रहे हैं, तो इस पर्टिकुलर कंपाउंड को हम लोग साइक्लो हेक्सेनॉल करके लिखते हैं। अब साइक्लोहेक्सेनॉल नाम को अगर हम लोग बाइफर्केट करते हैं तो बहुत ही आसान ये हो जाता है कि ये साइक्लो हमने इसलिए लिखा लगाया है क्योंकि ये cyclic parent chain, cyclic parent chain PC, parent chain को हम लोग शॉर्ट फॉर्म में पीसी बोलेंगे। तो साइक्लिक पेरेंट चेन है, हेक्स का मतलब ये है कि छह कार्बन इसके अंदर प्रेजेंट हैं एज अ पेरेंट चेन, जिसकी नंबरिंग हम लोग कर रहे हैं। ये यहां पर पूरा सैचुरेटेड है, दैट मींस इसको हम लोग बोलेंगे वन डिग्री सफिक्स।
और अल्कोहल यहां पर हो जाएगा बेटा 2 डिग्री सफिक्स। इस तरीके से पूरे नाम को हमने यहां पर बाइफर्केट कर रखा है और कोई सब्स्टिट्यूएंट यहां पर प्रेजेंट नहीं है। लाइक अगर ब्रोमो होता तो हम उसको सबसे आगे लिख देते और वो यहां पर आता। तो अभी ये जो पर्टिकुलर सिचुएशन है जो कि साइक्लिक पेरेंट चेन है, ये जो पर्टिकुलर सिचुएशन है ये एक्चुअली में 1 डिग्री प्रीफिक्स होता है। तो इस पूरी सिचुएशन के अंदर मैंने आपको एक सिंपल से नाम में ये बताया कि सिस्टमेटिक तरीका क्या जा रहा है और इस फॉर्मेट को कैसे फॉलो किया जा रहा है। साइड चेन के नेम 2 डिग्री प्रीफिक्स के अंदर आएंगे। अगर पेरेंट चेन साइक्लिक हुई तो हम साइक्लो लगाएंगे। अगर यहाँ पर number of carbon parent chain में हमें पता पड़ गए तो उसी के बिहाफ पे एक वर्ड रूट आएगा और सफिक्स जो हम लोग देखेंगे वो 1 डिग्री सफिक्स सैचुरेशन अनसैचुरेशन को डिनोट करेगा एंड 2 डिग्री सफिक्स जो होगा वो मेन फंक्शनल ग्रुप्स को डिनोट करेगा, लाइक अल्कोहल, लाइक एसिड। ऐसे बहुत सारे मेन फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं, इसकी पूरी लिस्टिंग मैं आपको देने वाला हूं। तो यहां पर सबसे पहले इस फॉर्मेट को आप देख लें। This is the introduction part, जिसके अंदर हमने देखा कि नेम एक से ज्यादा तरीके के हो सकते हैं, पर जो मोस्ट सिस्टमेटिक नेमिंग है वो IUPAC की होती है, क्योंकि इसका जो फॉर्मेट है वो सिस्टमेटिक फॉर्मेट होता है। कौन सी चीज को कहां लिखना है वो यहां पर क्लियरली हमें मेंशन कर दिया जाता है। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसको नोट कर लीजिए और फिर हम लोग rules for selection of parent chain देखने वाले हैं। अब हम लोग देखते हैं जो पेरेंट चेन के सिलेक्शन के रूल्स हैं, ताकि हम लोगों को वर्ड रूट पहचानने में दिक्कत ना हो और उसके साथ साथ हम लोग साइड चेन्स को भी पहचान सकें। बीच बीच में जहां जरूरत पड़ेगी मैं वहां पे आपको अभी नेमिंग का भी आइडिया देता रहूंगा। ओके, पर मेनली जो फॉर्मेट है how to write IUPAC name, या फिर हम लोग लिख सकते हैं steps for writing correct IUPAC name. Correct IUPAC name को लिखने के लिए हमें किस किस चीज की स्टेप्स का ध्यान रखना है। तो स्टेप 1 होती है selection of parent chain. Step 1 हम लोग क्या करेंगे बेटा, सिलेक्शन ऑफ पेरेंट चेन हम लोग करेंगे। और सबसे पहले किसी भी कंपाउंड को देखकर आपको इसी का आइडिया लगाना है कि उसकी पेरेंट चेन क्या होगी। दूसरा, हम लोग नंबरिंग करेंगे of the selected parent chain, numbering of selected parent chain. इस बात का आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि हम numbering of selected parent chain करेंगे। एंड तीसरा, हम लोग नेमिंग करेंगे according to the format, naming according to the format.
और जब हम लोग नंबरिंग करते हैं उससे हमको ये पता पड़ जाता है कितने कार्बन की पेरेंट चेन आ रही है, और यहाँ पर नंबरिंग से हमको वो नंबर मिल जाते हैं जहाँ पर सब्स्टिट्यूएंट्स आ सकते हैं, जहाँ साइड चेन्स आ सकती हैं, तो सारे नाम का पूरा आइडिया हमको यहाँ पर लगने लग जाता है। ओके, तो naming according to the format हमको करना पड़ता है। These are the three selection rules: selection of parent chain, numbering of the selected parent chain and naming according to the format. तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं सिलेक्शन ऑफ पेरेंट चेन के rules. Rules for selection of parent chain, rules for selection of parent chain, जिसमें बहुत सारे क्राइटेरियाज। अगर आपके पास में सिर्फ alkanes, that means saturated compounds present है, तो केस ए यहां पर हम लोग लिख रहे हैं। अब मैं बहुत सारे केसेस आपको बताने वाला हूं जिसमें रूल्स ऑफ सिलेक्शन ऑफ हम लोग पेरेंट चेन देखने वाले हैं। तो केस ए है for alkanes and alkyl halides. Alkanes और एल्काइल हैलाइड्स अगर प्रेजेंट है तो रूल वन होता है select longest carbon chain as the parent chain. Rule one is, बहुत ही सिंपल रूल्स हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग रूल्स हैं और इनको सॉल्व करने में बहुत मजा आता है। Select longest carbon parent chain, ये रूल सबको पता ही होता है वैसे। लॉन्गेस्ट कार्बन पेरेंट चेन, अब लॉन्गेस्ट कार्बन का पेरेंट चेन आपको सेलेक्ट करना है, पर ये पेरेंट चेन जो होना चाहिए वो कंटिन्यूअस होना चाहिए, डिसकंटिन्यूअस नहीं होना चाहिए। तो जो पेरेंट चेन है इट मस्ट बी कॉन्टिन्यूअस, वो कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, वो डिसकंटिन्यूअस नहीं होना चाहिए। मतलब आपने कोई सेलेक्ट किया फिर आपको कनेक्टिविटी नहीं दिख रही है तो भी आप किसी और कार्बन को सेलेक्ट कर रहे हो, ऐसा नहीं होगा। तो parent chain must be continuous, it can be zigzag, कैसे भी हो, पर उसका पाथ जो है वो ब्रेक नहीं होना चाहिए। लाइक like अगर हम लोग देखें, जब हम लोग किसी भी पेरेंट चेन का सिलेक्शन करने वाले हैं, लेट से हमारे पास में एक पर्टिकुलर एग्जांपल यहाँ पर आ रहा है C H three, C H, C H three, C H two, C H, C H three, यहाँ पर सी एच टू और यहाँ पर सी एच थ्री, इस तरीके से कोई कंपाउंड हमको दे दिया गया। तो हम लोग अगर देखते हैं कि इस पर्टिकुलर कंपाउंड के अंदर हम लोग लॉन्गेस्ट कार्बन चेन को सेलेक्ट करते हैं, that can be straight, that can be bent also, that can be zigzag also. तो ये ऐसे भी दे रखा हो सकता है और इसको बॉन्ड लाइन नोटेशन के अंदर भी दिया हुआ हो सकता है। लाइक इसका जो बॉन्ड लाइन नोटेशन होगा वो बॉन्ड लाइन नोटेशन कुछ इस तरीके का हो जाएगा। हमको क्या करना है, हमें लॉन्गेस्ट की बात करनी है पर वो कंटिन्यूअस होना चाहिए। अगर कोई सोचता है कि ये इस तरीके से स्ट्रेट चला जाए तो स्ट्रेट ही हमेशा पेरेंट चेन होगी, तो जरूरी नहीं है पेरेंट चेन हमेशा स्ट्रेट हो। अगर आप स्ट्रेट जाओगे तो one two three four and five, five carbon atoms आपको यहां पर मिलेंगे। बट अगर आपने इस पेरेंट चेन को यहां इस तरफ घुमा दिया होता, तो यहाँ पर total number of carbon atom six हो जाते, दैट मीन्स सिक्स वाली पेरेंट चेन मानी जाएगी, क्योंकि यहाँ पर लॉन्गेस्ट कार्बन का रूल होता है। इस रूल को हमें वॉयलेट नहीं करना है, किसी भी रूल को हमें वॉयलेट नहीं करना है। तो फाइव कार्बन वाली डिस्कार्ड कर दी जाएगी और सिक्स कार्बन वाली को हम लोग एक्सेप्ट कर लेंगे एज अ पेरेंट चेन। तो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन को हम लोग सेलेक्ट करने वाले हैं, ये हमको बहुत ध्यान रखना है। भले हमको कितनी भी साइड चेन्स यहाँ दिख रही हो, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, ऐसा भी हम लोग कर सकते थे कि इसको यहाँ नीचे से स्टार्ट कर लेते हैं और इस तरीके से ले आते, कोई फर्क नहीं पड़ता, छह ही कार्बन आ रहे होते, तो that can also be the parent chain, क्योंकि ये ग्रुप अगर लोगे तो ये भी सेम ही है जो छूट रहा है, इस ग्रुप को लोगे तो ये भी सेम ही है जो कि छूट रहा है यहाँ पर। तो इस तरीके से आप कर सकते हो सिलेक्शन, पर हम सीधा नहीं जा सकते थे, हम सीधा नहीं जा सकते थे इस सिचुएशन के अंदर। सिमिलरली यहां पर अगर आपको ऐसा कोई सिचुएशन मिल रहा है तो आप इसमें लॉन्गेस्ट चेन की ही बात करो, भले वो जिगजैग जा रहा हो पर वो कंटिन्यूअस जा रहा है। कंटिन्यूअस का मतलब बेटा ये होता है कि यहां पर अगर हम लोग यहां पर इस तरह से कंटिन्यूअस जा रहे हैं तो इस कार्बन एटम के बाद अब हम लोग पीछे के किसी भी कार्बन को सेलेक्ट नहीं कर सकते, यहां के कार्बन को या यहां के कार्बन को अब हम लोग सेलेक्ट नहीं कर सकते। और ऐसी सिचुएशन में हमको साइड चेन्स का भी पता पड़ जाता है। यहां पर जितने after selection of parent chain, जैसे पेरेंट चेन यहां पर हमने डिसाइड की कि छह कार्बन की है, इट इज फाइनल. तो इसके अलावा जितने भी आपको ग्रुप्स इस चेन से कनेक्टेड दिख रहे हैं वही सब साइड चेन्स हो जाती हैं। जैसे कि यहां पर पर्टिकुलरली हमको एक ग्रुप दिखाई दे रहा है जो कि इस कार्बन से बाहर की तरफ जा रहा है, और यहां पे भी हमको एक ग्रुप दिख रहा है जो कि यहां से बाहर की तरफ जा रहा है। तो ये जो पर्टिकुलरली दो रास्ते निकल रहे हैं यहां से, वो साइड चेन होती है। तो यहां पर हम लोग दो साइड चेन की बात भी कर सकते हैं। After selection of parent chain ये दोनों साइड चेन्स हमको मिल जाती हैं जो कि एक एक कार्बन की साइड चेन्स होती हैं। ओके, तो दो साइड चेन्स यहां पर हमको फिलहाल मिल चुकी हैं। साइड चेन्स का पता कैसे पड़ेगा? After selection of parent chain हमको क्या गिनने हैं, हमको रास्ते गिनने हैं। ओके, जो भी रास्ते यहां पर हमको दिख रहे होंगे वो सब क्या हो जाएंगे, साइड चेन्स हो जाएंगे। जैसे यहां पर अगर हम इसको सेलेक्ट करते हैं एज अ पेरेंट चेन, इसको अगर हम लोग यहां पर as a parent chain select करते हैं तो यहां से एक बॉन्ड पेरेंट चेन से निकल रही है, ये साइड चेन है, और यहां से एक बॉन्ड पेरेंट चेन से निकल रही है जो कि क्या हो जाएगी, साइड चेन हो जाएगी। ओके, अब हम लोग सेकेंड रूल को देखते हैं जो कि यहां पर अगर पहला रूल फेल होता है तो अप्लाई किया जाएगा या सिस्टमेटिकली अप्लाई किया जाएगा। पहले ये चेक किया जाएगा सेलेक्ट लॉन्गेस्ट कार्बन चेन। जैसा कि इसमें हमने देखा कि एक पांच की आ रही थी, एक छह की आ रही थी, तो छह वाली जीत गई। पर रूल टू कब लगता है, जब एक से ज्यादा लॉन्गेस्ट चेन्स प्रेजेंट हो। If more than one, if more than one longest chain is possible, longest chain is possible, if more than one longest chain is possible, then select That chain as parent chain, that chain as parent chain having, having maximum side chains, having maximum side chains और सब्स्टिट्यूएंट्स। सब्स्टिट्यूएंट्स के अंदर क्या आ सकता है? सब्स्टिट्यूएंट्स के अंदर आ सकती हैं लाइक हेलोजन्स आ जाएं, ठीक है, या फिर कोई ऐसे दूसरे फंक्शनल ग्रुप्स आ जाएं जिनको हम लोग एज ए सब्स्टिट्यूएंट मानते हैं। तो साइड चेन्स और सब्स्टिट्यूएंट्स, इसको डिटेल में हम लोग देखेंगे कौन कौन से सब्स्टिट्यूएंट्स हो सकते हैं। साइड चेन्स का आइडिया मैंने आपको दे दिया है, जैसे कि रास्ते गिनने हैं after the parent chain selection. तो एक एग्जांपल इसमें हम लोग करके देखते हैं। यहां पर लेट से हमारे पास ऐसा कोई सिस्टम लिखा हुआ है, इस तरीके का कोई कंपाउंड हमको यहां पर बेटा दे रखा है। अब हम लोग इसके अंदर देखते हैं कि लॉन्गेस्ट कार्बन चेन कहां पर प्रेजेंट है। तो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन के लिए हम लोग अगेन देखेंगे कि ये स्ट्रेट में कितने कार्बन आ रहे हैं। तो हमने देखा यहां पर स्ट्रेट के अंदर 1 2 3 4 5 6 कार्बन यहां पर आ रहे हैं। तो स्ट्रेट के अंदर कितने कार्बन आ चुके हैं? 6 कार्बन आ चुके हैं। और यहां पर भी अगर हम लोग देखें, इसको यहां से बेंड करके चेक कर लेते हैं। अगर हम इसको ऐसे बेंड करके चेक करेंगे तो 1 2 3 4 5 6, ये भी 6 कार्बन की ही पेरेंट चेन आ रही है। पर पेरेंट चेन सिर्फ एक ही हो सकती है बेटा, पेरेंट चेन एक से ज्यादा नहीं होगी, क्योंकि वर्ड रूट सिलेक्शन बिल्कुल हमको उसी तरीके से करना है, साइड चेन का सिलेक्शन बिल्कुल वैसे करना है। एक कंपाउंड के दो नेम्स नहीं लिख सकते, एक ही नेम लिखना है। तो यहां पर पेरेंट चेन इन दोनों में से कोई एक ही होगी। अगर लॉन्गेस्ट चेन एक से ज्यादा आ गई तो हमको फिर किसी एक को सेलेक्ट करना पड़ता है। उसका रूल क्या है, हमको यहां पर देखना पड़ेगा मैक्सिमम साइड चेन किसके पास है। तो मैंने आपको जैसा आइडिया दिया था कि साइड चेन की बात करते हैं तो रास्ते कितने निकल रहे हैं ये हमको देखने पड़ेंगे। तो अगर हम लोग स्ट्रेट चले जाते हैं तो एक ही रास्ता यहां पर निकल रहा होता, ये वाला, ये रास्ता सिर्फ यहां पर निकल रहा होता। तो ये जो 6 कार्बन की पेरेंट चेन है इसमें एक ही साइड चेन आ रही होती, एक ही साइड चेन इसके अंदर प्रेजेंट होती। और अगर यहां पर ये पेरेंट चेन हम सेलेक्ट नहीं करते और पेरेंट चेन हम लोग ये वाली सेलेक्ट करते तो इसमें आप साफ साफ देख सकते हैं कि यहां भी एक रास्ता निकल रहा है और यहां पर भी एक रास्ता निकल रहा है। तो ऐसे यहां पर दो साइड चेन आ जाएगी। तो ये 6 कार्बन की हमको कितनी साइड चेन दे रहा होगा बेटा, ये 6 कार्बन की हमको दो साइड चेन एक्चुअली दे रहा होगा। इसका मतलब हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे और हम इसको रिजेक्ट कर देंगे। पर इसमें पहला रूल फेल होना जरूरी है। पहला रूल मतलब लॉन्गेस्ट कार्बन की चेन एक से ज्यादा होना। दैट मीन्स अगर हमारे पास में ऐसा कोई केस बन जाता है C S three, C S two, C H two, C H, यहां पर C H three, यहां पर C H three, again C H two, C H two, C H two और सी एच थ्री। ऐसा कोई केस हमको कोई दे देता है तो हमको लॉन्गेस्ट चेन को ही सेलेक्ट फिर करना है। फिर यहां पे हमको लॉन्गेस्ट को ही सेलेक्ट करना है, भले इसके अंदर एक ही साइड चेन आ रही हो। तो one two three four five six seven and eight, eight carbon one side chain, eight carbon one side chain. और यहां पर ये जो पर्टिकुलर सिचुएशन में अगर अपन इसको सेलेक्ट करते हैं तो यहां कितने कार्बन आते हैं, one two three four five six seven, seven carbon और दो साइड चेन। तो बताइए किसकी प्रायोरिटी ज्यादा बेटा? प्रायोरिटी ज्यादा होगी eight carbon one side chain की प्रायोरिटी ज्यादा होगी, क्योंकि रूल वन अभी भी वैलिड चल रहा है। जो रूल वन है वो अभी भी वैलिड चल रहा है, लॉन्गेस्ट कार्बन चेन। हमको इसको क्या करना पड़ेगा, डिस्कार्ड करना पड़ेगा। I hope दोनों रूल्स के अंदर आपको फर्क दिखाई दे दिया होगा। और इस तरीके से अगर एक से ज्यादा लॉन्गेस्ट कार्बन की चेन पॉसिबल है तो आपको सेलेक्ट करना आ गया होगा। ये दो रूल्स बेसिकली काम में आते हैं और फिर उसके बाद हम लोग किसी भी कंपाउंड में नंबरिंग कर सकते हैं अगर वो एल्केन है तो। अगर एल्काइल हैलाइड्स होते हैं तो उस सिचुएशन के अंदर नंबरिंग में उसको मैं कवर कर लूंगा। अभी हम लोग साइड चेन्स या सब्स्टिट्यूएंट्स की बात यहाँ पर सिंपली कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर साइड चेन्स निकल रही हैं वैसे ही सब्स्टिट्यूएंट्स निकल रहे होते हैं, सिमिलर तरीके से हम लोग सॉल्व करते हैं। These are just side chains, ये सब्स्टिट्यूएंट्स भी हो सकते हैं और सब्स्टिट्यूएंट्स में यूजुअली फंक्शनल ग्रुप्स आ जाते हैं लाइक ब्रोमीन, क्लोरीन, आयोडीन, इस तरीके के, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अभी हम लोग देख रहे थे एल्केन्स एंड एल्काइल हैलाइड्स। अब हम लोग केस टू बना रहे हैं जिसके अंदर एल्कीन्स अगर आ जाएंगी तो हम क्या करेंगे। तो मैं सारे सिलेक्शन ऑफ पेरेंट चेन आपको आज बताने वाला हूं और एक साथ सारी पेरेंट चेन का सिलेक्शन कभी भी आपने नहीं पढ़ा होगा, सब अलग-अलग बताते हैं और फिर कंफ्यूज होते रहते हैं हम लोग बाद में। तो यहां पर हम लोग जो केस बी बना रहे हैं वो है selection of parent chain in case of selection of parent chain in alkenes and alkynes. और इसी में साथ इसके बाद जस्ट मैं आपको बताऊंगा साइक्लो एल्केन एंड एल्कीन के अंदर कैसे होता है, ठीक है। तो selection of parent chain in alkenes and alkynes की बात करते हैं। ऐसी सिचुएशन के अंदर हम लोग सबसे पहले जो रूल बनाते हैं वो होता है select longest carbon chain, longest carbon chain, select longest carbon chain having maximum double bond, maximum double bond comma triple bonds, maximum double bond comma triple bond, उससे हमें कोई प्रायोरिटी नहीं है अभी, डबल कॉमा ट्रिपल बॉन्ड।
जितनी भी आपके पास में एल्कीन्स हैं या एल्काइंस हैं उनको आपको इंक्लूड करना है और फिर भी लॉन्गेस्ट की बात करनी है। पर कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि लॉन्गेस्ट अलग जा रही हो और maximum number of double bonds triple bonds उसमें नहीं आ रही हो, तो उसमें फिर हम लोग प्रायोरिटी किसको देंगे, maximum double bond and triple bond को। That means double bond triple bond की प्रायोरिटी नंबर ऑफ कार्बन्स से ज्यादा होगी। और ये रूल थ्रू आउट दी चैप्टर लगेगा बेटा। Alkene alkyne actually functional groups भी होते हैं, इनको हम लोग प्रायोरिटी देने के लिए इंक्लूड कर लेते हैं। तो यहाँ नंबर ऑफ कार्बन से ज्यादा हमको एल्कीन एल्काइन की प्रायोरिटीज माननी है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमारे पास में C H three C H two हो और इस सिचुएशन के अंदर हमारे पास में ये सी एच टू प्रेजेंट हो, C H two and C H three present हो। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर अब हम लोग क्या करेंगे, यहां पर लॉन्गेस्ट को सेलेक्ट नहीं करेंगे। अगर हमने लॉन्गेस्ट को सेलेक्ट किया तो एल्कीन यहां पे सेलेक्ट नहीं हुई। अभी एल्कीन का सिलेक्शन का मतलब यह है कि ये एक रास्ते की तरीके से ना निकल रही हो, एक साइड चेन की तरीके से नहीं निकल रही हो, क्योंकि अगर ये पेरेंट चेन है तो ये रास्ता हो गया, ये साइड चेन में आ गया, इसको साइड चेन में हमें लेकर नहीं आना है, इसको हमें साइड चेन में नहीं लेकर आना है। हमें क्या करना है, इसको पेरेंट चेन में इंक्लूड करना है बेटा। तो इसको जब हम लोग पेरेंट चेन में इंक्लूड करेंगे और फिर हम लोग लॉन्गेस्ट जा सकते हैं, क्योंकि ये शॉर्ट होता तो हम उधर नहीं गए, हमने इसको इंक्लूड किया, उसको एक साइड चेन बनाया और यहां पर हमने इसको लॉन्गेस्ट लिया। तो इसका मीनिंग समझ में आ गया, select longest carbon chain having maximum double bond. तो डबल बॉन्ड एक ही है, इसको लेना जरूरी है, इसको साइड चेन बनने से बचाना है। इसको क्या करना है हमें, साइड चेन बनने से बचाना है। अगर मान लीजिए एक से ज्यादा यहां पर हमारे पास में एल्कीन होती, लाइक इस तरीके का कोई केस हमको यहां पर मिल जाता जिसमें यहां भी एक एल्कीन निकल रही है और यहां पे भी हमको एक एल्कीन निकलते हुए दिख रही है, और ऐसा कोई सिस्टम हो गया। अब कोई कहे कि लॉन्गेस्ट जाना चाहिए, पर आंसर लॉन्गेस्ट नहीं होगा। हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसको एज अ पेरेंट चेन लेना पड़ेगा। यहां पे 4 कार्बन पेरेंट चेन एंड 2 double bond, this is the criteria. यहां पर 1 2 3 4 5, यहां 5 कार्बन पेरेंट चेन एंड एक double bond selection, this is the criteria. Okay, अगर यहां पर एल्किन और एल्काइन दोनों आती हैं तो दोनों को इंक्लूड हमें करना होगा। एल्किन और एल्काइन अगर दोनों आती हैं तो हमें दोनों इंक्लूड करनी पड़ेंगी। लाइक एग्जांपल अगर इस तरीके से आ जाता है C H three C H two C H double bond C H two C H C H two C triple bond C H C H two and C H three. तो यहां पर ऐसी सिचुएशन में हमको डबल बॉन्ड को भी लेना है और हमको ट्रिपल बॉन्ड को भी पेरेंट चेन के अंदर लेना है, इनकी प्रायोरिटी ज्यादा है। फिर हम लोग नंबर ऑफ कार्बन्स की कहीं पर भी बात नहीं करेंगे। ओके, तो इस तरीके से एल्किन एंड एल्काइन के ऊपर हमने रूल देख लिया।
अगर एल्कीन और एल्काइन में कंपैरिजन कुछ इस तरीके का होता है, जैसे यहां पर लेट से एल्काइन और एल्कीन दोनों को लिया जा सकता है। लेट से यहां पर हमारे पास में नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा है और फिर उसके बाद हम लोग यहां पर देखते हैं कि एक एल्कीन इस तरफ आ रही है। तो अब ऐसी सिचुएशन में एक पंगा खड़ा हो गया है कि हम सीधा जाएं तो दो एल्कीन्स आ रही हैं और अगर हम लोग ऐसे बेंट हो जाए तो एक एल्काइन भी आ रही है। तो हमको एल्कीन को भी इंक्लूड करना होता है और एल्काइन को भी हमें इंक्लूड करना होता है। तो ऐसी सिचुएशन में हम फिर से रूल के ऊपर चलेंगे और देखेंगे क्या बोला जा रहा है। सेलेक्ट लॉन्गेस्ट कार्बन चेन। अगर भाई number of double bonds and triple bonds same है तो हमें किसके पास जाना पड़ेगा, नंबर ऑफ कार्बन्स के पास में जाना पड़ेगा। यहाँ एल्कीन और एल्काइन में फिलहाल जब नंबर ऑफ कार्बन्स अलग अलग हैं तो कोई प्रायोरिटी नहीं होती है। हो सकता है आपने सुना हो एल्कीन की प्रायोरिटी ज्यादा होती है एल्काइन से, वो केस ये वाला नहीं होता है। इसके बाद वो केस मैं आपको लिखाऊंगा। तो यहाँ एल्कीन को अगर हम लोग सेलेक्ट करते हैं तो one two three four five six seven, seven carbons and दो डबल बॉन्ड, इसकी प्रायोरिटी हम लोग देखना चाह रहे हैं। और यहाँ पे अगर हम लोग इसको सेलेक्ट करते हैं तो one two three four five six seven and eight, तो इसको सेलेक्ट करने पर देखिए बेटा, इसको सेलेक्ट करने पर हमारे पास में कितने कार्बन्स, एट कार्बन्स आ रहे हैं और एक एल्कीन है और एक ट्रिपल बॉन्ड है। इसकी प्रायोरिटी बेटा ज्यादा होगी क्योंकि इनका सम दो था, इनका सम भी दो है। एक तरीके से हम ये बोल रहे हैं कि double bond triple bond maximum आए और लॉन्गेस्ट चेन के साथ आए, तो मैक्सिमम दो आ रही थी, मैक्सिमम दो आ रही थी और लॉन्गेस्ट चेन के साथ आई, इस वजह से इसको पेरेंट चेन माना जाएगा और ये पोर्शन को साइड चेन माना जाएगा। अब ये यहां पर साइड चेन होगा। बट अगर यहां पे नंबर ऑफ कार्बन्स भी सेम हो जाते तो हम लोग फिर एक प्रायोरिटी लेते हैं कि एल्कीन को हम लोग ज्यादा प्रायोरिटी पर मानते हैं। तो अगर ऐसी कोई सिचुएशन हमारे सामने आ जाती जिसमें अब यहां पर अगर स्ट्रेट आते तो भी one two three four five six seven, seven carbon और दो एल्कीन, और यहां अगर नीचे से हम लोग आते तो प्रायोरिटी मिलती सेवन कार्बन एक एल्कीन और एक ट्रिपल बॉन्ड। ऐसी सिचुएशन अगर आ जाती तो फिर हम लोग यहां पे, क्योंकि पेरेंट चेन हमने बोला है कि एक ही होती है, पेरेंट चेन कोई एक ही होगी, तो हम लोग इसमें इसको प्रायोरिटी देते हैं। ये भी रूल ऑफ IUPAC है, ये मेरा कोई रूल नहीं है या आपका कोई रूल नहीं है, ये यहाँ पर IUPAC का रूल है कि अगर सब कुछ सेम हो, नंबर ऑफ कार्बन सेम हो, तो हम लोग यहाँ पर इन दोनों में एल्कीन जो ज्यादा है उसको प्रायोरिटी ज्यादा देते हैं। दैट मीन्स इस सिचुएशन के अंदर हम लोग जो पेरेंट चेन मानने वाले हैं वो ये वाली मानने वाले।
पर maximum number of double bond triple bond parent chain में आनी चाहिए थी, जैसे कि ये वाला पार्ट है, जैसे कि ये वाला पार्ट है, जैसे वो पार्ट। तो ऐसी सिचुएशन में एल्किन एंड एल्काइंस का सिलेक्शन ऑफ पेरेंट चेन हो जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि अगर कोई मेन फंक्शनल ग्रुप आ जाता है, अगर मेन फंक्शनल ग्रुप हमारे पास में प्रेजेंट होते हैं तो हमको फिर क्या करना होता है। तो सिलेक्शन अगर मेन फंक्शनल ग्रुप के केस में आए, जैसे ये रूल वन है तो रूल टू मैं यहां पे आपको बता देता हूं। इफ रूल टू जो एल्किन और एल्काइन का होता है, पहले वो मैं आपको लिखा देता हूं। If there is tie between, if there is tie between alkene comma alkyne, if there is tie between alkene and alkyne in terms of carbon, ये टाई देख रहे हैं हम लोग। और यहां पर जो रूल चल रहा था, रूल वन जो चल रहा था वो क्या कहता था, लॉन्गेस्ट कार्बन। तो लॉन्गेस्ट कार्बन सेवन और सेवन मतलब रूल वन फेल हो गया। रूल वन फेल हो गया तो हम लोग देखेंगे if there is tie between alkene and alkyne then alkene will have more priority, alkene will have more priority. Okay, इस रूल को हम लोग नंबरिंग में भी फॉलो करेंगे। This rule is as it is followed in numbering, this rule is also followed in case of numbering, in case of numbering. तो नंबरिंग का रूल हमको यहां पर मिल गया है और सिलेक्शन ऑफ पेरेंट चेन में भी अगर नंबर ऑफ कार्बन सिमिलर होते हैं तो हमको वो वाला रूल भी मिल गया है। ओके, एक बार इसको भी आप नोट कर लीजिए, फिर हम लोग और आगे बढ़ते हैं।